गुड मॉर्निंग बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GSS education में। बच्चों, आज हम आपके Hindi काव्य पुस्तक से धनुष-भंग नामक पाठ का सातवां वीडियो लेकर उपस्थित हुए हैं। इस वीडियो में हम सातवें दोहे और चौपाई को पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखते हैं यहाँ पे दोहे में लिखा गया है, राम बिलोके लोग सब चित्र लिखे से देख, चितई सी कृपायतन जान विकल विषेक। आइए इन पदों में कुछ शब्दों के अर्थ देख लेते हैं। राम प्रभु श्री रामचंद्र जी का नाम, बिलोके मने देखते हैं, लोग मने सभी लोगों को, सब लोग लिखा है यानी सभा में जितने लोग उपस्थित हैं उन लोगों की बात हो रही है। चित्र लिखे से देख यानी चित्रवत, चित्र के समान लिखे से दिख रहे हैं। चितई, चितई मने देखते हैं, सी मने सीता जी को, कृपायतन यानी कृपा के धाम, कृपा निधान भगवान श्री रामचंद्र जी, कृपायतन का अर्थ है। जानी मतलब जाना, विकल विशेख, विकल मने व्याकुल, विशेख मने विशेष। ये रहा कुछ शब्दों के अर्थ। अब हम देखते हैं संदर्भ। संदर्भ में पूर्ववत लिखा है यानी पहले वीडियो में जाएंगे जो दोहा का संदर्भ है उसी संदर्भ को आप नोट करेंगे। प्रसंग का बात करते हैं। प्रस्तुत पद में समस्त सभा और सीता जी की स्थिति का वर्णन किया गया है। सभा में उपस्थित लोगों की मनोदशा और सीता जी की मनोदशा का वर्णन यहाँ पे किया गया है। व्याख्या पर भी हम चर्चा करेंगे। काव्यगत सौंदर्य देख लेते हैं। काव्यगत सौंदर्य में रस आपका शांत रस है, छंद आपका दोहा छंद है, गुण प्रसाद है, अलंकार अनुप्रास और उपमा अलंकार है। भाषा और शैली पहले वाला ही रहेगा, सब कुछ वही रहेगा। अब हम देखेंगे अनुप्रास और उपमा अलंकार कहाँ है। तो आप देखेंगे जहाँ पे सो, समान, से आदि शब्द आते हैं, वाचक शब्द, वहाँ पे उपमा अलंकार होता है, जहाँ पे तुलना किया जाता है तो यहाँ पे उपमा अलंकार है। अब अनुप्रास अलंकार कहाँ पे है, तो अब आप यहाँ पे देख लें। <clears throat> विकल विषेक, ब वर्णों की पुनरावृत्ति हुई तो यहाँ पे क्या हो गया, अनुप्रास अलंकार हो गया। ये रहा हमारे अलंकार। अब हम बात करते हैं व्याख्या की। गोस्वामी तुलसीदास जी कह रहे हैं कि प्रभु श्री रामचंद्र राम बिलोके लोग सब, यानी प्रभु श्री रामचंद्र सभा में उपस्थित सभी लोगों को देखते हैं, सब चित्र लिखे से देख, यानी सभी लोग जो है चित्र के समान लिखे हुए दिखाई दे रहे हैं, अर्थात वो मूर्तिवत यानी मूर्ति के समान दिखाई दे रहे हैं। फिर उसके बाद नीचे वाली लाइन में क्या कर रहे हैं तुलसीदास जी, चितई सी कृपायतन, यानी और कृपा निधान प्रभु श्री रामचंद्र जी सीता जी को देखते हैं, जानी विकल विशेख, और उन्हें ये जान पड़ता है कि सीता जी विशेष रूप से व्याकुल हैं, व्यथित हैं, ऐसा उन्होंने अनुभव किया। तो ये रहा इन पदों की व्याख्या। इसे सुनकर समझकर अपने सरल शब्दों में लिखिए। अब हम बात करते हैं चौपाई की।
तो चलिए बच्चों देखते हैं चौपाई। चौपाई में यहाँ पे संकेत है देख विपुल विकल वैदेही और धुनि घोर कठोरा तक। ये पूरा चौपाई है। इस चौपाई का जो संदर्भ है आप पूर्ववत ही लिखेंगे, यानी पहले वीडियो में जो चौपाई का संदर्भ है उसी संदर्भ को आप यहाँ पे नोट करेंगे। प्रसंग क्या है? प्रस्तुत पद में सीता जी का राम के प्रति स्नेह या प्रेम और श्री धनुष के टूटने का वर्णन है। यानी राम जी के प्रति सीता के मन में क्या प्रेम है, कैसा प्रेम है, इसका वर्णन है, और धनुष किस प्रकार से टूटा इसका वर्णन है। तो यह है प्रसंग आपका। व्याख्या भी हम चर्चा करेंगे। काव्य का सौंदर्य देख लेते हैं। काव्य का सौंदर्य में रस यहाँ पे श्रृंगार और अद्भुत रस दोनों देखने को मिलेगा। और श्रृंगार रस और अद्भुत रस कहाँ है आप इसको समझिएगा, चूंकि इनके प्रेम का वर्णन है इसलिए श्रृंगार रस है। और जब मैं व्याख्या बताऊंगा तो कुछ ऐसी चीज़ें हैं व्याख्या के दौरान कि आपको आश्चर्यजनक लगेगा, इसलिए वो यहाँ पे अद्भुत रस भी आपको देखने को मिलेगा। छंद क्या है? चौपाई छंद रहेगा। गुण यहाँ पे माधुरी गुण है। अलंकार अनुप्रास और उपमा अलंकार है। वो कहाँ है हम देख लेते हैं। अनुप्रास और उपमा अलंकार, बाकी भाषा शैली वही रहेगा जो पीछे से चलता आ रहा है। देखिए यहाँ पे पुस्तक में आप विपुल विकल वैदेही ब ब ब वर्णों की पुनरावृत्ति हुई तो यहाँ पे क्या मिला आपको? अनुप्रास अलंकार। फिर आप नीचे देखेंगे बार बिन ब ब वर्णों की पुनरावृत्ति है तो यहाँ पे अनुप्रास अलंकार। दमके दामिनी the the वर्णों की पुनरावृत्ति है तो यहाँ पे अनुप्रास अलंकार। इसी तरह से जहाँ भी आपको वर्णों की पुनरावृत्ति मिलेगी वहाँ पे अनुप्रास अलंकार। अब बात करते हैं उपमा अलंकार। तो जैसे ही आपको सो, सम, समान, सु आदि वाचक शब्द मिले तो समझिए वहाँ पे उपमा अलंकार। जैसे आप यहाँ पे देखिए निमिष बिहात कलप सम ते ही सम यानी समान, तो यहाँ पे क्या मिला हमें? उपमा अलंकार मिला। तो ये रहा हमारे अलंकार। अब बात करते हैं हम इनकी व्याख्या की। तो चलिए व्याख्या के दौरान इस शब्दों के अर्थ में बताता चलूंगा। देखिए पहले वाली पंक्ति में तुलसीदास जी कह रहे हैं देखी विपुल विकल वैदेही, यानी गोस्वामी तुलसीदास जी कह रहे हैं कि प्रभु श्री रामचंद्र जी माता सीता को विपुल माने अत्यधिक, विकल माने व्याकुल, यानी बहुत व्याकुल देखा। देखी विपुल विकल वैदेही, वैदेही अर्थात सीता जी। यानी गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं कि प्रभु श्री रामचंद्र जी माता सीता को अत्यधिक व्याकुल देखा। निमिष बिहात कलप समते ही, निमिष यानी क्षण मात्र का जो समय होता है उसे निमिष कहते हैं, यानी सेकंड से भी कम का समय। बिहात माने व्यतीत हो रहा है। कल्प, कल्प का अर्थ होता है कल्प। कल्प समय का मात्रक है, इसमें चार अरब बत्तीस करोड़ होता है। एक कल्प बराबर चार अरब बत्तीस करोड़ का समय होता है। यानी सीता जी का एक क्षण जो है, सेकेंड से भी कम का समय, सीता जी को ऐसा मालूम पड़ रहा है जैसे एक कल्प के समान हो। तो वही यहाँ पे वर्णन किया गया है कि निमिष बिहात कल्प समते ही, यानी सीता जी का एक क्षण का समय जो है वो एक कल्प के समान लग रहा है। किसको? सीता जी को।
त्रिसित बार बिन जो तनु त्यागा, त्रिसित माने प्यासा, बारी माने पानी, तनु यानी हृदय, त्यागा माने त्याग देना या छोड़ देना। यानी कह रहे हैं कि रामचंद्र जी अनुभव कर रहे हैं कि सीता जी के मन में ये बात चल रहा है, त्रिसित बार बिन जो तनु त्यागा, यानी पानी के बिना अगर प्यासा व्यक्ति अपना शरीर त्याग दे यानी छोड़ दे यानी मर जाए तो मुए करई का सुधा तड़ागा, यानी ऐसे मरे हुए व्यक्ति को, मुए माने मरे हुए व्यक्ति को करई, उसके लिए क्या करेगा, सुधा यानी अमृत, तड़ागा माने तालाब, यानी अमृत का तालाब भी क्या करेगा। पानी के, पानी से प्यासे व्यक्ति ने यदि अपना शरीर छोड़ दिया तो ऐसे व्यक्ति के लिए अमृत का तालाब भी क्या करेगा। नीचे वाले पंक्ति में का बरसा सब कृषि सुखाने, यानी ऐसे बरसात का क्या लाभ है जब कृषि सूख जाए। कहने का आशय है कि जब खेती सूख जाए तो बारिश हो तो उसके बाद उस बारिश का कोई फायदा नहीं है। समय चूक पुनि का पछताने, यानी समय के चले जाने के बाद, समय पर चूक जाने के बाद पश्चाताप करने से कोई फायदा नहीं है, पछताने से कोई फायदा नहीं है। अस जिय जान जानकी देखी, यानी प्रभु श्री रामचंद्र जी अपने जी में यानी हृदय में ऐसा जानते हैं कि सीता जी इस प्रकार से कल्पना कर रही हैं, सोच रही हैं। अस जिय जान जानकी देखी, यानी इस प्रकार हृदय में सीता जी कल्पना कर रही हैं, सोच रही हैं, ऐसा प्रभु श्री रामचंद्र जी समझते हैं, जानते हैं, अनुभव करते हैं। प्रभु पुल के लगी लखी प्रीत विषय के, प्रभु यानी प्रभु श्री रामचंद्र जी यानी वे इस प्रकार बहुत प्रसन्न होते हैं माता सीता का अपने प्रति प्रेम देख कर। लख यानी देख कर, प्रीति माने प्रेम, विशेखी माने विशेष, यानी सीता जी के इस प्रकार के विशेष प्रेम को अपने प्रति देखकर प्रभु श्री रामचंद्र जी अत्यधिक पुलकित होते हैं और आनंदित होते हैं। फिर आगे कह रहे हैं गोस्वामी तुलसीदास जी, गुरु ही प्रणाम मन ही मन कीना। जब ऐसा वो अनुभव कर लेते हैं, जान लेते हैं, तो अपने गुरु को मन ही में यानी अपने हृदय में ही अंतरात्मा से ही प्रणाम करते हैं, मन से ही प्रणाम करते हैं। अति लाघव उठाए धनु लीना, अत्यधिक शीघ्रता से, अत्यधिक तेजी से उठाए धनु लीना, और उस धनुष को क्या करते हैं, उठा लेते हैं। जब वो जानते हैं कि सीता जी मेरे प्रति विशेष रूप से व्याकुल है, व्यतीत है, तो उन्होंने मन ही मन गुरु को प्रणाम किया और अत्यधिक कम समय में अत्यधिक शीघ्रता से वो उस धनुष को उठा लेते हैं। और जब वो धनुष को उठाते हैं तो क्या होता है, जरा देखते हैं नीचे वाले पंक्ति में क्या करे गोस्वामी तुलसीदास जी। दमक्यौ दामनी जिमि जब लयऊ, दमक्यौ यानी चमकता है, दामनी यानी बिजली, जिमि जब लयऊ यानी जैसे वो धनुष को उठाते हैं तो वो आकाश में बिजली की भांति जो है चमक उठती है।
पुनि नभ धनु मंडल सब भयो, पुनि माने फिर, नभ यानी आकाश, धनु माने धनुष, मंडल सम भयो के समान, यानी फिर क्या होता है वो धनुष आकाश में मंडलाकार बन जाता है। जब प्रभु श्री रामचंद्र जी अत्यधिक शीघ्रता से उस धनुष को अपने हाथों में उठाते हैं तो बिजली की भांति कौंध पड़ती है, चमक उठती है और वो फिर आकाश में मंडलाकार हो जाती है। कौन? धनुष। लेत चढ़ावत खैचत गाढ़े, काहू न लखा देख सब ठाड़े। यानी प्रभु श्री रामचंद्र जी जब उस धनुष को उठाते हैं अत्यधिक शीघ्रता से, तो उन्होंने उस धनुष को उठाया, हाथों में लिया, उसको खींचा, धनुष को खींचा यानी प्रत्यंचा चढ़ाया। इस क्रिया को लोग देख नहीं पाए। काहू न लखा देख सब ठाड़े, यानी कोई व्यक्ति जो है उसको देख नहीं पाया। इतनी शीघ्रता से, इतनी वेग से उन्होंने ये काम को किया कि सभी लोग वहां पे खड़े खड़े बस देख रहे थे कि प्रभु श्री रामचंद्र जी अपने हाथों में धनुष उठाए हैं। बाकी धनुष को उठाकर उसको प्रत्यंचा को चढ़ाना, इस क्रिया को इतनी तेजी से उन्होंने किया कि किसी लोगों ने वहां पे उसको देख नहीं पाया। तेहि क्षण राम मध्य धनु तोरा, भरे भुवन धुनि घोर कठोरा। और उसी क्षण जो है प्रभु श्री रामचंद्र जी ने उस धनुष को मध्य से यानी बीच से जो है तोड़ दिया। और तही क्षण यानी उसी क्षण राम मध्य धनु तोरा, राम जी ने उस धनुष को मध्य से यानी बीचों बीच से तोड़ दिया। भरे भुवन धुनि घोर कठोरा, और पूरे भुवनों में यानी तीनों लोकों में, आकाश, पाताल, नरक लोक, स्वर्ग लोक, जितने भी लोक हैं उन सभी लोकों में जो है घोर ध्वनि यानी कठोर ध्वनि जो है फैल गई, यानी सारे तरफ उस धनुष के टूटने का आवाज फैल गया। तो बच्चों ये रहा इन पंक्तियों की व्याख्या। अब आप इसे सुनकर समझकर अपने सरल शब्दों में लिखिए। अब हम आगे नीचे बात करते हैं जो छंद है उसको पढ़ने वाले हैं। तो चलिए आप बच्चों चलिए देखते हैं सवैया छंद। सवैया छंद में क्या है संकेत, यहाँ पे भरे भुवन वचन उचार ही तक है। इसको जरा हम एक बार आपको पढ़ कर सुना देते हैं। तुलसीदास जी कहते हैं, भरे भुवन घोर कठोर रव रवि बाज तज मारुग चले, चिक्कर ही दिग्गज डोल मही अहि कोल कुरूम कल मले, सुर असुर मुनि कर कान दीने सकल बिकल विचारही, कोदंड खंड राम तुलसी जयति बचन उचारही। तो ये रहा हमारा सवैया छंद। आइए देखते हैं इसका जो संदर्भ है, संदर्भ पूर्ववत रहेगा, बस आप वहाँ जहाँ चौपाई लिखा है या दोहा वहाँ पे आप सवैया लिख देंगे, बाकी संदर्भ उसी तरह से लिखेंगे। अब प्रसंग क्या है, प्रस्तुत पद में धनुष के टूटने के बाद जो स्थिति बनी है ब्रह्मांड में, उसका यहाँ पे वर्णन किया गया है।
व्याख्या पे भी हम चर्चा करेंगे। काव्य का सौंदर्य देख लेते हैं। रस यहाँ पे अद्भुत रस है, आश्चर्यजनक बातें की गई हैं इसलिए अद्भुत रस है। छंद यहाँ पे सवैया छंद है। गुण आपका यहाँ पे ओज रहेगा। अलंकार अनुप्रास और अतिसंयुक्ति अलंकार है। तो आप जानते हैं अतिसंयुक्ति अलंकार जहाँ बातों को बहुत बढ़ा चढ़ा के वर्णन किया गया हो वहाँ पे अतिसंयुक्ति अलंकार किया गया। जब आप व्याख्या देखेंगे तो व्याख्या में आपको समझ में आएगा कि ये बहुत बढ़ा चढ़ा के बात किया गया है, तो वहाँ पे अतिसंयुक्ति अलंकार होगा। अनुप्रास अलंकार देख लेते हैं, जैसे भरे भुवन भ भ वर्णों की पुनरावृत्ति है, रव रवि र र वर्णों की पुनरावृत्ति है, तो यहाँ पे अनुप्रास अलंकार मिलेगा। अब चलिए हम देखते हैं व्याख्या। व्याख्या में बाबा तुलसीदास जी कहते हैं कि जब धनुष टूट गया है तब के बाद की स्थिति क्या है। भरे भुवन घोर कठोर, रव, रव माने ध्वनि होता है, भरे माने भर गया, भुवन माने भुवनों में यानी तीनों लोकों में, घोर और कठोर ध्वनि तीनों लोकों में भर गई। रवि बाजी, रवि माने सूर्य, बाजी माने घोड़ा, यानी सूर्य के जो घोड़े हैं तज यानी त्याग करके मार्ग चले, यानी जिस मार्ग पे वो चलते हैं लगातार उस मार्ग को वो छोड़कर चलने लगे। जैसे ही श्री रामचंद्र जी ने, प्रभु श्री रामचंद्र जी ने धनुष को तोड़ा है, उसी के पश्चात तीनों लोकों में कठोर और घोर ध्वनि जो है तीनों लोकों में भर गई है और सूर्य के घोड़े जो है अपने मार्ग त्याग करके मार्ग छोड़कर चलने लगे। चिक्कर ही दिग्गज डोल मही अहि कोल कुरूम कल मले। चिक्कर ही मने चिघाड़ने लगे, दिग्गज मने दिग्गज, मैंने बताया था दिग्गज का मतलब क्या होता है, दिशाओं का रक्षक हाथी लोग जो हैं वो चिघाड़ने लगे यानी चिल्लाने लगे। डोल मही, डोल मने डोलने लगी, मही मने पृथ्वी, पृथ्वी जो है डोलने लगी। अहि कोल कुरूम कलमले, अहि मने शेषनाग, कोल मने वराह यानी सुअर, जिन्होंने पृथ्वी की रक्षा की थी, उसी वराह की बात हो रही है, प्रभु वराह की। कुरूम यानी कच्छप यानी कछुआ, कलमले यानी कलमला उठे अर्थात व्याकुल उठे, जिनको कि लक्ष्मण जी ने सावधान किया था कि आप लोग इस पृथ्वी को ध्यान से पकड़े रहिएगा, कहीं ऐसा ना हो कि पृथ्वी डोलने लगी। तो उन्हीं लोग उन्हीं लोगों की यहाँ पे चर्चा की गई है। क्या? चिक्कर ही दिग्गज डोल मही अहि कोल कुरूम कलमले, यानी जो दिग्गज है, जो हाथी है, वो चिघाड़ने लगे, चिल्लाने लगे और पृथ्वी जो है डोलने लगी। अहि माने शेषनाग, कोल माने वराह, कुरु माने कच्छप, ये लोग क्या हो गए, व्याकुल उठे, यानी ध्वनि इतनी तेज हुई धनुष के टूटने के पास बाद ये सारे लोग क्या है, व्याकुल हो उठे। सुर असुर मुनि कर कान दीने सकल विकल विचार ही। सुर माने देवता, असुर माने दानव, मुनि यानी मुनि लोग, कर यानी हाथ, कान माने दीने, यानी सुर असुर देवता मुनि सभी लोगों ने अपने हाथों को कानों पे रख लिया। इतनी तेज आवाज हुई कि उस आवाज से व्याकुल होकर के सारे लोगों ने अपने हाथों को कानों पे रख लिया। और सकल विकल विचार ही, सकल माने सभी लोग, विकल माने व्याकुल होकर के, विचार ही माने विचारने लगे, यानी विचार करने लगे, यानी सुर असुर मुनि देवता अपने हाथों को कानों पर रख करके व्याकुलता से विचार करने लगे।
कोदंड खंडेउ राम तुलसी जयति बचन उचारही। यानी ऐसा जब सबको निश्चित हो गया, बाबा तुलसीदास जी कहते हैं कि जब सबको यह निश्चित हो गया कि प्रभु श्री रामचंद्र जी ने इस धनुष को तोड़ दिया, कोदंड यानी धनुष, खंडे माने तोड़ दिया, राम ने प्रभु श्री रामचंद्र जी ने, तुलसी जयति बचन उचारे, तुलसीदास जी कहते हैं कि ऐसा जब सबको निश्चित हो गया कि प्रभु श्री रामचंद्र जी ने इस धनुष को तोड़ दिया, तो सभी लोग जो है रामचंद्र की जय जयकार करने लगे, यानी राम जी की जय कहने लगे। ऐसी रही व्याख्या इस सवैया छंद की। बच्चों आप इसे सुनकर समझकर अपने सरल शब्दों में लिखे। हमारा धनुष भंग जो शीर्षक है बालकांड से वो समाप्त हुआ। अब हम आगे के वीडियो में वनपथ पर नामक जो शीर्षक है उसको लेकर के आएंगे, जो कि अयोध्या कांड से उद्धृत है। तब तक आप इसे पढ़ते रहें, लिखते रहें, समझें। और हाँ बच्चों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।